Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे हरे मटर का बहुत ही Tasty Chatpataनाश्ता। देखिए कितना अमेजिंग सा नाश्ता बनाना है, बिना प्याज लहसुन के बना है और बहुत कम तेल में, नाम मात्र के तेल में बनकर तैयार होता है और इतना अमेजिंग और tasty है कि आप एक बार बनाएंगे तो बार-बार बनाना पसंद करेंगे। तो नाश्ता बनाने के लिए एक कप या कटोरी सूजी ले लें आप, बारीक मोटी कोई सी भी सूजी का इस्तेमाल करें। आधा कप इसमें ताज़ा दही डालें, आधा कप इसमें पानी डालें और अच्छे से मिला दें। तो सूजी देखिए हर घर में होती ही है, हमेशा घरों में रखी रहती है, तो उसी से नाश्ता बनेगा और बहुत कमाल का बनता है, बच्चों को भी बहुत पसंद आता है। तो बैटर मिक्स करने के बाद 20 मिनट इसे ढके रखें साइड में ताकि सूजी अच्छे से फूल जाए। तब तक अपनी tasty चटपटी स्टफिंग बनाते हैं। तो एक पैन में डालें एक छोटा सा चम्मच तेल, सरसों तेल, रिफाइंड तेल कुछ भी डालें, दो चुटकी हींग डालें इसमें। साथ में डालेंगे आधा चम्मच जीरा। बड़ी ही कमाल की स्टफिंग ये बनती है, आप बनाना आपको पसंद आएगी। हरी मिर्ची और अदरक अपने स्वाद के हिसाब से डालें, रफली चॉप करके डालें और इन्हें 30 सेकंड के लिए मीडियम हीट पर भूनें। तो बस 30 सेकंड के लिए भूना मैंने इसे। अब हम इसमें डालेंगे एक कप फ्रोज़न मटर या फिर फ्रेश मटर। तो जो भी मटर आपके पास है आप उसे डालें और 30 सेकंड के लिए मीडियम हीट पर मटर को ऐसे भूनें। उसके बाद डालेंगे आधा चम्मच जीरे का पाउडर, आधा चम्मच आमचूर पाउडर, आधा चम्मच चाट मसाला, बहुत ही tasty इससे बनता है ये, और आधा चम्मच गरम मसाला। नमक स्वाद के हिसाब से डालें, अच्छे से मिला दें। लाल मिर्ची पाउडर भी आप इसमें डाल सकते हैं। यहाँ पर 3 से 4 मिनट या फिर 2 से 3 मिनट आप इसे मीडियम हीट पर भूनें। ये जो मटर है थोड़े सॉफ्ट हो जाएंगे, तब तक इन्हें भूनना है। तो फ्रेश मटर के साथ बड़ा ही शानदार ये नाश्ता बनता है। तो बस इसे भूनने के बाद 3 से 4 मिनट इसे भूना, ठंडा कर लें। फिर मिक्सी के छोटे जार में डालकर पल्स मोड पर इसे आप पीस लीजिए थोड़ा कोर्सली। उसके बाद आधा उबला आलू कद्दूकस करके डालें, ताज़ा धनिया डालें, कुटी हुई लाल मिर्ची डालें थोड़ी सी, थोड़ा सा जीरे का पाउडर डालें और अच्छे से मिक्स करें। और देखिए कैसे मैं टिक्की जैसी शेप बना रही हूँ। तो छोटी छोटी टिक्कियाँ बना लें, जैसे छोटा नींबू होता है ना, पहले ऐसे गोल गोल बना लें, फिर फ्लैट इन्हें टिक्कियाँ बनाकर तैयार करें। 20 मिनट के बाद ये सूजी अच्छे से फूल गई है, गाढ़ी हो गई है। तो आधा कप पानी इसमें थोड़ा थोड़ा करके मिला दें। तो ये जो देखिए यहाँ पर मैंने पानी मिलाया है इसमें और बैटर एकदम परफेक्ट है, बिल्कुल ऐसे ही बनाना है आपने। तो बैटर की कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट होनी चाहिए, ज़्यादा पतला गाढ़ा इसे बिल्कुल ना बनाए, नहीं तो आपका जो इडली है या जो हम नाश्ता बना रहे हैं ना परफेक्ट नहीं बनेगा। अब इसमें स्वाद के हिसाब से नमक डालें, थोड़ा सा कसूरी मेथी डालें तकरीबन 1 टीस्पून, आधा चम्मच जीरे का पाउडर डालें, थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्ची डालें, बड़ा ही स्वाद इससे आता है, आधा चम्मच जीरा डालें और अच्छे से मिला दें। तो ये जो इडली का बैटर है परफेक्ट बन गया है। अब यहाँ पर इनो ले लें आप या फिर बेकिंग सोडा ले लें, दोनों में से कुछ भी ले लें जो भी घर में है। और बस आधा चम्मच डालें और 1 चम्मच के करीब पानी इसके ऊपर पोर करें, अच्छे से मिक्स कर दें। तो ये इंस्टेंटली हमारा बैटर तैयार है। अब इडली के सांचों में तेल लगाकर आधा आधा लैडल बैटर पोर करें। देखिए बिल्कुल ऐसे आधे आधे सांचे भरें। उसके बाद ये टिक्कियाँ जो फ्लैट बना के रखी हैं वो इसमें डालें और आधा आधा लैडल बैटर ऊपर से भी पोर कर दीजिए बिल्कुल ऐसे।
तो बेसिकली ये जो टिक्कियाँ हैं, ये कवर होनी चाहिए बैटर से, इस प्रकार से पोर करें। उसके बाद किसी भी बॉयलर में रख के इन्हें छः से सात मिनट हाई फ्लेम पर बॉईल करें। हाई फ्लेम पर बॉईल करें, देखिए किस तरह से ये फूल जाएँगी। तो बड़ी अच्छी सी ये फूल गई हैं, अच्छे से स्टीम हो गई हैं। तो छः से सात मिनट ही लगेंगे हाई फ्लेम पर। आप टूथपिक या नाइफ से चेक करें। जब टूथपिक या नाइफ एकदम क्लीन आए, तब आप इन्हें बाहर निकालें और सारा नाश्ता ऐसे बनाकर तैयार करें। तो बस गैस की फ्लेम बंद कर दी है मैंने, इन्हें बिल्कुल ठंडा होने दीजिए। जब ये बिल्कुल ठंडी हो जाए, तब आप इन्हें डीमोल्ड करें। तो एकदम ठंडी ये हो गई है, बड़ा ही tasty सा मज़े का नाश्ता बनता है, मिनटों में बन भी जाता है। सबसे मज़े की बात है, घर में रखे सामान से ही बनता है। मसालों का वेरिएशन आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, जो भी मसाले आपको पसंद है वो इसमें डाल सकते हैं। तो देखिए एक एक करके सारा नाश्ता मैंने निकाला है। आप इन्हें नारियल की चटनी, मूंगफली की चटनी या फिर टमाटो केचप के साथ इंजॉय करिएगा। गर्मा गर्म बहुत tasty लगता है, बच्चों को भी बहुत पसंद आता है। तो बहुत ही फुली हुई और कितनी जालीदार हमारी ये इडलियाँ बनकर तैयार है। तो मसाला इडली चटपटी स्टफिंग के साथ बन चुकी है, बहुत ही शानदार बनी है, बहुत अमेजिंग बनी है, हेल्दी भी बहुत है, बच्चों को भी बहुत पसंद आती है। तो एक बार ये मसाला इडली ट्राई करिएगा। मटर की इस स्टफिंग के साथ ये बहुत शानदार और कमाल की लगती हैं। तो अगर आपको स्पंजी सी, tasty सी, जालीदार सी इडली, मसाला इडली पसंद आए तो एक बार इन्हें ट्राई करिएगा और मेरी वीडियो को लाइक, comment, share करके सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और एक बार ये tasty चटपटी हेल्दी इडली ज़रूर बनाएं। आप चाहे तो इसमें अपनी पसंद की सब्जियों का इस्तेमाल करके भी इन्हें बना सकते हैं, अगर आपको और भी हेल्दी इन्हें बनाना है तो। तो अगर रेसिपी यूज़फुल लगे तो लाइक, comment, share भी कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।